Hello everyone, welcome to Avanti classes. My name is Manjeet Bhardwaj, I am your chemistry lecturer. आज हम पढ़ने वाले हैं Ionic Equilibrium का लास्ट लेक्चर करेंगे, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट इट। क्या होगा इसमें, कैसे होगा, कुछ चीजें करने वाले हैं जो बेटरली आपके काम आएँगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखिए टेबल ऑफ कंटेंट के अंदर ये दोनों हम कर चुके हैं, ठीक है। तो कॉमन आयन इफेक्ट और ली चैटलियर प्रिंसिपल नहीं होगा, ठीक है, ये आज का टॉपिक नहीं है। तो टॉपिक आज जो हम करने वाले हैं वो salt analysis, salt hydrolysis sorry, ठीक है, और types of salt, buffer solution और सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट, ठीक है। ये चार टॉपिक आज के हम लेक्चर में कवर करने वाले हैं, ठीक है। ध्यान से करना, चारों नए टॉपिक हैं आपके लिए, ठीक है, और चारों इंपॉर्टेंट टॉपिक भी हैं। और इसके बाद लेसन खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट जो लेक्चर लगाएँगे उसके अंदर सभी फॉर्मूलाज वगैरह को डिस्कस करने वाले हैं। Let's start it. तो सबसे पहले आता है भाई हा, salt analysis, salt hydrolysis, sorry analysis नहीं है। Hydrolysis का मतलब क्या होता है पता है किसी को? What is hydrolysis? Hydrolysis क्या होता है?
Breaking water.
क्या बेटा मैं बताता हूँ। Hydrolysis का मतलब वाटर का टूटना, यस, ब्रेकिंग कह सकते हैं Hydrolysis. तो Hydrolysis का मीनिंग है ब्रेकिंग ऑफ वाटर, ठीक है। वाटर दो टुकड़ों में टूटता है, ठीक है। तो एच वाटर जो है, यहाँ हम वाटर ले रहे हैं और वाटर दो हिस्सों में टूट रहा है, H positive ion plus O H negative ion, ठीक है। तो इन दोनों में से वन या दोनों, ठीक है, तो वन और बोथ, दोनों के दोनों, वन और both interact, interact with solute. Solvent तो ये खुद है ना, इंटरेक्ट विद सोल्यूट, इसको बोलते हैं Hydrolysis. Hydrolysis का सिर्फ एक मतलब नहीं होता कि वाटर का आयन में टूटना, नहीं, टूटने के बाद जो दो हिस्से बनते हैं वो दोनों हिस्से, ठीक है, वो दोनों हिस्से या दोनों में से एक हिस्सा सोल्यूट के साथ जुड़ जाए, इंटरेक्ट हो जाए, ठीक है, that is called hydrolysis. Salt hydrolysis क्या होता है? साल्ट जो है वो पानी को तोड़े और साल्ट का हिस्सा वाटर के एक हिस्से के साथ या साल्ट के दोनों हिस्से वाटर के दोनों हिस्सों के साथ जुड़ जाए। यस, क्लियर है गाइस, ये समझ में आया बेटा सबको,
Yes sir.
Yes sir.
है ना? तो साल्ट का टूटना, पानी का टूटना और फिर साल्ट के साथ जुड़ना, पानी का टूट के साल्ट के साथ जुड़ जाना, सिंपली आप ये कह सकते हो। तो process of interaction of water, देखो यहाँ लिखा हुआ है इंटरेक्शन ऑफ वाटर, वाटर का ब्रेक डाउन होना पहले जरूरी है, इंटरेक्शन ऑफ वाटर नहीं, Hydrolysis आपको पता होना चाहिए। विद कैटायन एनायन, कैटायन और एनायन के साथ में वाटर जुड़ जाता है, और बोथ, यहाँ बोथ भी लिखा हुआ है, और बोथ, है ना।
Of the salt is called hydrolysis इसी को Hydrolysis बोलते हैं। That's it अब आते थे example that taken by the sir on screen तो देखो भाई एग्जांपल कौन सा हमने ले, हमने कौन सा एग्जांपल लेना वो बताता हूँ। एसिड अब हम एसिड बनाएँगे साल्ट साल्ट की Hydrolysis से। तो मान लो C S three C O negative है, इसके साथ में ये साल्ट था एन ए पॉजिटिव जुड़ा हुआ था। सोच लेना जरा, इसके साथ एन ए पॉजिटिव जुड़ा हुआ था। ठीक है एन ए पॉजिटिव तो अब ये एन ए पॉजिटिव यहाँ पे भी ऐसे ही रहेगा क्योंकि वो पानी में घुला हुआ रहता है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसलिए इन्होंने नहीं दिखाया एन ए से एन ए कट गया तो इसलिए इन्होंने नहीं शो किया। ये बात समझ में आ गई होगी सभी को, है ना? तो देखो अब क्या होगा।
Yes sir.
फ़र्स्ट रिएक्शन में C S three C O negative plus water ये वाटर में से एच पॉजिटिव आयन ले लेता है। क्या साल्ट हमारा वाटर में से एच पॉजिटिव आयन ले लेगा और एसिड बना देगा। एसिड्स के लिए है तो ये एसिड बनाएगा, ये आपको पता है वीक एसिड होता है। और साथ में OH नेगेटिव आयन रिलीज़ कर देगा। पानी में से H चला गया, पानी दो हिस्सों में टूटा, H और OH में। H जो था वो साल्ट के साथ जुड़ गया और OH अलग रह गया, तो वन या दोनों हिस्से वाटर के साथ इंटरेक्ट करते हैं और वाटर दो हिस्सों में टूटता है। That is called hydrolysis. और साल्ट की वजह से ऐसा हुआ, इसलिए साल्ट Hydrolysis. यस, इस पहले रिएक्शन में ये पूरा डेफिनेशन भी क्लियर हो गई होगी, यस और not?
Yes sir.
Yes sir.
अब दूसरा भी सेम है, फिर कोई फ़र्क नहीं है। HCN था, सपोज़ ये HCN नहीं, इसके साथ क्या लगाएँ, H O H H K C N था, के पॉजिटिव लगेगा इसके साथ, ठीक है। तो इसके प्लस में है के पॉजिटिव, के पॉजिटिव लगेगा, यहाँ पर भी के पॉजिटिव रहेगा, ऑब्वियस है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उससे, दोनों के पॉजिटिव से के पॉजिटिव कट जाएगा, इसलिए इसने दिखाया नहीं। के पॉजिटिव था, के सी एन था, ये वाटर के साथ जुड़ेगा, एच पानी से छीन लिया, के वैसे ही बाहर ही रहेगा, एच सी एन बन गया, एसिड बन गया, that's it, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। बेसिस के लिए अब बेस बनाएँगे, वही साल्ट Hydrolysis है, एन एच फोर पॉजिटिव, ये साल्ट है तो इसके साथ प्लस में मान के चलो, इसके साथ प्लस में सी एल नेगेटिव लगा हुआ है, ठीक है, वो सी एल नेगेटिव प्लस में यहाँ पे भी है। तो इसने पानी के साथ क्या किया, पानी से ओ एच छीन लिया, ओ एच छीन लिया, बेस बन गया और एच पॉजिटिव आयन रिलीज़ कर दिया। पानी में से एच अलग हो गया, ओ एच अलग हो गया, ओ एच जो था वो बेस के साथ हमारे उसके साथ जुड़ गया, आयन के साथ, ठीक है, दैट्स इट. नेक्स्ट देखो क्या, एल्यूमिनियम थ्री, अब ये रिएक्शन थोड़ी सी आधी अधूरी है, इसको मैं कंप्लीट लिख रहा हूँ, ठीक है। एल्यूमिनियम है थ्री पॉजिटिव, इसने बैलेंस नहीं किया रिएक्शन को, बाकी मैं कुछ नहीं करूँगा, जस्ट बैलेंस करूँगा। प्लस एक वाटर का मॉलिक्यूल ले रखा, हम तीन वाटर के मॉलिक्यूल लेंगे, थ्री वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं, और वो क्या करेंगे, वो हमारे पास यहाँ रिवर्सिबल रिएक्शन ऑब्वियस रिवर्सिबल दिखाएँगे। ए एल ओ एच थ्राइस, तीन ओ एच नेगेटिव आयन इसके साथ एल्यूमिनियम के साथ जुड़ जाएँगे, एल्यूमिनियम वन पॉजिटिव था, प्लस में जुड़ेगा एच पॉजिटिव, लेकिन तीन एच पॉजिटिव आयन रिलीज़ होंगे क्योंकि तीन वाटर के मॉलिक्यूल थे। That is the balanced equation, nothing special in this. तो यहाँ भी एल्यूमिनियम क्या करता है, वाटर से OH ले लेता है और एच पॉजिटिव आयन वाटर में से रिलीज़ कर देता है, तो OH लेगा तो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बेस बनेगा, दैट्स इट. यस गाइस, ये क्लियर है सभी को बेटा?
Yes sir.
ठीक है, तो ये इस तरह ये तीनों हाइड्रो, ये चारों Hydrolysis के, साल्ट Hydrolysis के एग्जाम्पल्स हैं।
Yes sir.
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो, तो कॉमन सी बात बता रहा था वो साल्ट Hydrolysis. तो टाइप ऑफ साल्ट पढ़ेंगे, तो टाइप ऑफ साल्ट पढ़ने से पहले कुछ एब्रीविएशंस हैं जो यूज होती हैं साल्ट में। सबसे पहले strong acid S A, strong base S B, weak acid W A, weak base W B, ये हम यूज करने वाले हैं। ठीक है, ये आगे भी बताता रहूंगा, don't worry क्या होते हैं ये। तो देखो चार तरह के भाई साल्ट होते हैं। पहला है स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बनने वाला साल्ट। स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से साल्ट क्या बनता है? न्यूट्रल।
Yes sir.
तो ये न्यूट्रल Salt बनेगा, न्यूट्रल साल्ट बनेगा, ये हमारे किसी काम का नहीं है, ये काम नहीं आएगा अपने।
Yes.
ठीक है, तो इसको भूल सकते हो, नीचे वाले तीनों केसेस इंपॉर्टेंट है। दूसरा देखो वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से जो साल्ट बनता है वो बेसिक साल्ट बनता है, जो भी स्ट्रॉन्ग होता है वही वाला साल्ट होता है ना,
Yes sir.
Yes sir.
Basic salt, ये बेसिक साल्ट बनेगा। नेक्स्ट देखो स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से जो बनेगा वो एसिडिक साल्ट बनेगा।
Acidic salt.
Acid.
Yes, अब नीचे वाला बताओ फिर, वीक एसिड और वीक बेस से जो साल्ट बनेगा,
पता नहीं।
Neutral.
देखो वीक है, अगर एसिडिक भी बने, मान लो बेस बहुत ज्यादा वीक है और एसिड जो है वो वीक है पर बेस से थोड़ा स्ट्रॉन्ग है, तो साल्ट क्या बनेगा? एसिडिक। क्लियर है? But but We, weak acidic बनेगा।
Yes sir.
वीक एसिडिक मतलब, मतलब न्यूट्रल के पास ही है, सात से कम है, छह से ज्यादा है, है ना। पीएच छह, सात से कम हो तो एसिडिक होता है, बट छह से ज्यादा, अ, छह से ऊपर है मतलब एसिड बहुत वीक है, वीक एसिडिक बनेगा तो लगभग न्यूट्रल रहेगा। तो हम इसको पार्शियली न्यूट्रल बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं?
Yes sir.
Yes sir.
तो ये, ये हमेशा पार्शियली न्यूट्रल रहेगा, थोड़ा सा एसिडिक थोड़ा सा बेसिक, तो मैं इसको पार्शियली, पार्शियल न्यूट्रल बोल सकता हूँ। अगर दोनों ही सेम रहे, इनकी जो वीकनेस है दोनों की बराबर वीकनेस रही तो पूरा न्यूट्रल बनेगा, ठीक है, और वरना थोड़ा सा एसिडिक थोड़ा सा बेसिक है तो वो पार्शियल न्यूट्रल है, ठीक है। एसिडिक बेसिक सब कुछ हो सकता है, कोई परवाह नहीं है इसकी, ठीक है। यस गाइज, ये क्लियर है सबको बेटा?
Sir.
अब एक चीज याद रखना, ये जितने भी तरह के साल्ट बनते हैं, all, all salts, all salts are soluble, सारे के सारे सोल्यूबल होते हैं, याद रख लेना। सोल्यूबल का मतलब पानी में आसानी से घुल जाते हैं, स्ट्रोंगली सोल्यूबल होते हैं, ये कह सकते हैं हम, स्ट्रोंगली सोल्यूबल होते हैं, सभी के सभी सोल्यूबल हैं, ये याद रख लेना। अगर आपको लगे ना कोई ये लेस सोल्यूबल है, वीक सोल्यूबल है, नहीं, सभी के सभी कंप्लीटली सोल्यूबल है, ठीक है। तो कंप्लीट आयोनाइजेशन होती है, तो लिख सकते हैं इसको कंप्लीट आयोनाइजेशन, कंप्लीट आयोनाइजेशन।
यस गाइस, ये बात समझ में आई बेटा? सारे के सारे साल्ट घुल जाते हैं, चाहे वो वीक से बनाओ, चाहे स्ट्रॉन्ग से बनाओ, चाहे कैसे भी बनाओ, आगे उसको डिफाइन करेंगे कि साल्ट कैसे, ऐसे कैसे घुल सकते हैं। साल्ट तो घुल जाते हैं, लेकिन जो ना घुलने वाली चीज है वो कैसे क्रिएट करते हैं, ये हमारे हिसाब से क्या होना चाहिए, वीक एसिड और वी, मान लो स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस से बन रहा है तो वीक बेस प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। यस वो करता है, I am saying, लेकिन वो उसका साल्ट तो घुल जाता है, वो साल्ट घुलने के बाद प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसको लिखा है कंप्लीट आयोनाइजेशन। यस क्लियर है ये बात सबको?
Yes sir.
ठीक है, अब आ, आगे बढ़ते हैं। तो ये चीज याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है अभी, अब देखो, अब हम एक एक करके सबको लेंगे। स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग बेस, ये हमारे किसी काम का नहीं होता। एग्जाम्पल है NaCl, सब सबको याद रहता है NaCl का एग्जाम्पल, है ना। और आगे आता है कैसे बनता है NaCl, NaOH, strong base, HCl, strong acid, क्या बनेगा? NaCl plus water, है ना। तो ये जो साल्ट है ये किसी काम का नहीं है। यहाँ इन्होंने NaOH को भी पार्ट्स में तोड़ रखा है, तोड़ रखा है, HCl को भी पार्ट्स में टूट रखा है और NaCl भी पार्ट्स में टूट जाता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। नाइदर Na और नोर Cl will react, दोनों में से कोई रिएक्ट नहीं करेगा। Nor Cl will react with water, water के साथ कोई रिएक्शन नहीं करेगा। वाटर के साथ रिएक्शन करेंगे तभी तो साल्ट Hydrolysis होएगी ना। Hydrolysis पानी के साथ रिएक्शन करे हमारा साल्ट, ये नहीं करता। क्यों? देखो एक चीज सिंपल बता देता हूं, ये हैं स्ट्रोंग बंदे, पैसे वाले आदमी कह सकते हो, स्ट्रोंग। इनको पैसे का घमंड है, पैसे की गर्मी है, ये आपस में भी बात नहीं करते, बेवकूफ होते हैं पैसे वाले, सिंपल ये कह सकते हैं। वो पड़ोसी से भी बात नहीं करना पसंद नहीं करते हैं, होते हैं ना, सभी नहीं, exceptions are always there, but बहुत से लोग ऐसे मिलेंगे पैसा आने के बाद वो सोचता है ये मुझे नमस्ते बोले मैं नहीं बोलूंगा, और सामने वाला यही सोच रहा होता है, कहता है ये मुझे नमस्ते बोले मैं नहीं बोलूंगा, और दोनों एक दूसरे से बातें नहीं करते, ईगो बढ़ता है। यहाँ भी ये दोनों ऐसे ही हैं, स्ट्रोंग से मिलकर बने हुए हैं, तो इनको लगता है हम पता नहीं क्या ही हैं, हम ना एक दूसरे से बात करेंगे ना तीसरे से बात करेंगे, हम किसी से बात ही नहीं करेंगे, ठीक है। They are cation and anion, strong base and strong acid respectively. तो ये स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड के हैं, तो इसलिए नाइदर ये दोनों पानी से रिएक्ट नहीं करेंगे, आपस में भी नहीं करेंगे, ये एक दूसरे से दूर ही रहेंगे, सब अलग अलग रहेंगे। समझ में आ गया बेटा, क्लियर है? इसलिए कहते होते हैं, इसलिए कहते होते हैं पैसा जैसे जैसे आता है आदमी के पास वैसे वैसे आदमी जो है अकेला पड़ता जाता है।
Yes sir.
बुगाटी, लैम्बोर्गिनी, इनमें दो ही सीटें होती हैं और एक बस में 51 सीटें होती हैं, समझ रहे हो? इक्यावन आदमी एक साथ बैठ सकते हैं और बहुत से लोग खड़े होकर भी जाते हैं बसों में। वो सब, वो सब सोशल हैं, है ना।
Sir.
और लैम्बोर्गिनी लोगे या बुगाटी लोगे तो उसमें दो ही सीटें होती हैं, एक ड्राइवर, तो अगर ड्राइवर रख लोगे, ड्राइवर रखना पड़ता अमीर आदमी को, खुद थोड़ा चलाएगा, तो फिर अकेला आदमी बैठ सकता है। अरे वो अपने बच्चे के साथ भी नहीं बैठ सकता, अपने वाइफ के साथ भी नहीं बैठ सकता, अकेला ही रह जाता आदमी। ज्यादा ऊपर जाओगे ज्यादा अकेले रह जाओगे। ऐसा नहीं कह रहा पैसा मत कमाइए, पैसा कमाइए बहुत जरूरी है, ठीक है, लेकिन आम लोगों के बीच में रहिए, अपना लेवल अपना स्टैंडर्ड आम रखिए, दैट्स द बेस्ट थिंग.
ठीक है, ये जरूरी है, वरना बेटा सोशल लाइफ खत्म हो जाएगी। ह्यूमंस जो है सोशल लाइफ के बिना जिंदा नहीं रह सकते, उनका मेंटल सेटअप बिगड़ जाता है। लोग कहते हैं पैसा आने के बाद ये दिमाग घूम गया इसका, अरे ये अकेला हो गया, इसने सोशल लाइफ खत्म कर दी इसलिए इसका दिमाग घूम गया, इसलिए पागल हो गया। पैसा ने पागल नहीं किया। तो पैसा आने के बाद में इंसान की सोच बदल जाती है। और ऐसा होता है क्या इंसान की सोच बदलती? नहीं, इंसान तो वही होता है लेकिन उसकी औकात बाहर आ जाती है। यानी पैसा आने के बाद वो अपना रंग दिखाता कि अब मैं क्या हूं, मैं लोगों को दिखाऊंगा। पहले तो डरता था, तो डर की वजह से शायद वो नॉर्मल रहता था। तो लोग बदलते नहीं है पैसा आने से, पैसा आने के बाद लोगों का रंग दिखाई दे जाता है कि लोग कैसे हैं। खैर ये बड़े लेवल की बात बता रहा हूँ, आप लोग अभी बच्चे हैं, शायद ये नहीं समझ में आएगी, है ना। सो नाइदर, तो ये दोनों भी ये आपको समझ में आ गया होगा, दोनों पैसे वाले आदमी बड़े आदमी हैं। So overall, overall pH of water, overall pH of water पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पानी अभी भी न्यूट्रल रहेगा। क्यों? pH of water will be seven, ये न्यूट्रल है, नो चेंज, न्यूट्रल रहने वाला है। यस गाइस, समझ में आ गया बेटा ये सबको? तो strong acid Strong base कुछ नहीं बिगाड़ सकते, हाँ ये अपना कुछ नहीं बिगाड़ सकते, ये दोनों मूर्ख हैं।
Yes sir. Yes sir.
अब बात आती है अगर स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस में से कोई एक चीज वीक हो जाए, तो वीक एसिड हो गया और स्ट्रॉन्ग बेस हो गया। अब वीक एसिड हो गया तो ये बहुत कुछ जानता है, स्ट्रॉन्ग वाला तो अलग ही रहेगा। अब भी याद रखना स्ट्रॉन्ग वाला अलग ही रहेगा, वो भले ही वीक वाले के साथ आ गया लेकिन वो रहेगा अलग ही। कैसे, वो अब नीचे देखते हैं। तो देखिए जरा, एग्जाम्पल है, ये हमने साल्ट लिया, ये सीधा साल्ट ले लिया इसने। साल्ट बना कैसे? तो देखिए ये बैक, बैक एंड टीम का काम चल रहा है कि ये साल्ट आया कहाँ से। साल्ट आपको याद रखना है, इसलिए यहाँ इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूँ, वरना अगर आप भूल गए कि साल्ट कौन सा स्ट्रॉन्ग है कौन सा वीक है, ये दोनों मिक्स हो चुके हैं तो आपको पता नहीं लगेगा कौन सा स्ट्रॉन्ग है कौन सा वीक है, ठीक है। तो definitely you should have to learn this, otherwise you will forget that and, uh, there will be problem, problematic to you, आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। तो C S three C O H जो है वो क्या है, वीक एसिड है, सबको पता है। N A O H strong base है, ये भी सबको पता है।
Yes sir.
यही तो हमारा टॉपिक था, वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस। क्या बना, साल्ट बन गया। यही साल्ट कैसे बना, जो मैंने इंपॉर्टेंट मार्क किया वो साल्ट है और वो कैसे बना, और इसी की कहानी अपने को देखनी है। देखो वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस नहीं, उनके उससे मिलकर बनने वाले साल्ट को हम देख रहे हैं, ठीक है, उनसे मिलकर बनने वाले साल्ट की कहानी है सारी, प्लस वाटर। अभी इस साल्ट के अंदर मैंने बोला था ना सारे साल्ट डिसोल्व हो जाते हैं, याद है ये बात, सारे साल्ट तो सारे डिसोल्व हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी साल्ट हो, है ना।
Yes sir.
तो यहाँ पर भी ये कह रहा है कंप्लीटली आयोनाइज, तो सारे के सारे कंप्लीटली आयोनाइज होने वाले हैं। तो ये साल्ट है और ये साल्ट कंप्लीटली आयोनाइज हो जाएगा। अब हमने साल्ट को उठा लिया भाई, ये बैक एंड टीम की बात थी पीछे की कि वो बना कैसे, लेकिन अब हम साल्ट को उठा के चल रहे हैं। बी पॉइंट से हम साल्ट को उठा लिया, साल्ट को उठा के चल रहे हैं, साल्ट कंप्लीट आयोनाइज होता है, इसको पानी में डाला हमने, इसको हमने डाला पानी में, एक्वस, एक्वस मतलब पानी में डाल दिया, इनबिल्ट में पानी होता है इसके अंदर, ये सोच लेना। प्लस में वाटर लिख सकते हो, लिखना चाहो तो मर्जी आपकी, नहीं लिख रहे हो एक्वस लिख दिया, दैट्स इनफ।
C S three C O negative और एन ए पॉजिटिव, तो ये पूरा टूट गया, पानी में डालते ही पूरा टूट गया। ये तो मैंने आपको बताया था पूरा टूट जाएगा। अब यहाँ तक भी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि साल्ट था, मैंने पानी में घोला, पानी में घुल जाएगा। मैंने बोला आपको कि सभी साल्ट पानी में पूरे पूरे घुल जाते हैं, ये भी घुल जाएगा। कौन से सभी साल्ट? वो strong acid, strong base, strong acid, weak base, weak acid, strong base, या दोनों वीक बेस और वीक एसिड, ये सबके जो साल्ट बनेंगे सभी पानी में बराबर घुलते हैं। तो यहाँ तक भी सारों की कहानी बराबर रहेगी। बस एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं, उसकी रिएक्शन याद रखनी है, वो बना कैसे था वो याद रखनी है। लेकिन उस साल्ट को उठा के पानी में डालोगे तो दो टुकड़ों में टूट जाएगा, ये सब में एक ही रहेगा। बट आपको एग्जाम्पल ही याद नहीं है तो किसको उठा के डालोगे, है ना? ये तो पता होना चाहिए कि क्लास के अंदर कौन सा शरारती बच्चा और उसको उठा के पानी के टब में डाल देना, तो कौन सा शरारती है ये तो बताओ, सही है? तो किसको उठा के पानी में डालने वाले वो याद होना चाहिए ना।
Yes sir.
तो यहाँ पर भी वही कहानी है, तो इसलिए बैक एंड टीम याद होनी बहुत जरूरी है कि कौन कौन कैसे कैसे बना था। बट अब हमने साल्ट को उठाया और पानी में डाल दिया और वो दो टुकड़ों में टूट गया। यहाँ तक सभी एक जैसा काम करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं अब आगे कुछ बदलाव होगा। आगे क्या बदलाव होगा, इसमें जो स्ट्रोंग एसिड वाला पार्ट था या स्ट्रोंग बेस वाला पार्ट था, पीछे देखो क्या है, ये बेस जो है वो स्ट्रोंग है, NaOH, तो NaOH, तो हमारे साल्ट में Na पॉजिटिव था, CH3COOH, तो Na जो था वो स्ट्रोंग बेस से आया था, ये कैटायन है, स्ट्रोंग बेस से आया। तो ये क्या करेगा, ये कुछ नहीं करेगा, will not undergo hydrolysis, ये करेगा ही नहीं Hydrolysis, not undergo hydrolysis. मैंने बोला था ना जितने भी ये स्ट्रोंग वाले हैं ये अपनी अकड़ दिखाएंगे, तो सब स्ट्रोंग वाले अपनी अकड़ दिखाएंगे। यस बेटा, ये समझ में आया?
Yes sir.
तो क्या किया हमने, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं प्रोसेस। साल्ट लिया, चाहे किसी का भी हो, पर हमें बैकएंड में पता होना चाहिए स्ट्रॉन्ग का एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड बेस का या वीक एसिड बेस का, जो भी है स्ट्रॉन्ग बेस, वो पता होना चाहिए, उसका एग्जांपल याद होना चाहिए, वो तो याद रखना पड़ेगा। अब उसको उठा के पानी में डाल दिया, पानी में उठाते दोनों अलग हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, सब अलग हो जाएंगे, कोई भी हो। अब उसमें अगर कोई स्ट्रॉन्ग वाला है तो उसको बाहर निकाल दो, बिल्कुल अलग कर दो। अब यहाँ पे स्ट्रॉन्ग एनए था, ठीक है, वो बेस से आया था तो मैंने इसको अलग कर दिया। अब जो बाकी बच गया ना, ये करेगा जो भी धमाल करेगा। तो ये हमारा बच गया C H three C O O negative. जब पानी में डाला साल्ट को, एन ए पॉजिटिव अलग हो गया, C H three C O negative ये काम करेगा। क्या काम करेगा ये, पानी के साथ में रिएक्शन ये करेगा, ये करेगा साल्ट Hydrolysis. समझ में आ गया बेटा? Acetate ion Undergo hydrolysis, बस यही याद रखना है।
Yes sir.
तो एसीटेट आयन वाटर के साथ Hydrolysis कैसे करेगा, पानी में से एच पॉजिटिव आयन को एक्सेप्ट कर लेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड बन गया, और OH नेगेटिव आयन पानी में से जो बचा वो बाहर निकल गया। क्लियर है?
Yes sir.
तो अब देखो इससे क्या होगा, एसीटेट आयन अब दो टुकड़ों में नहीं टूटेगा, वीक इलेक्ट्रोलाइट है एसीटेट आयन, वो टूटेगा, थोड़ा बहुत वापस भी जाएगा, उधर देखो रिवर्सिबल रिएक्शन दिखा रहा है, लेकिन कुल मिला के OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन बढ़ती जाएगी। तो वाटर में OH नेगेटिव आयन बढ़ गया, इसका मतलब वाटर बेसिक हो गया। हो गया कि नहीं हो गया?
Yes sir.
एसिटिक एसिड जो है वो वीक एसिड है, यहाँ लिखा हुआ है वीक एसिड है, ठीक है। चलो मैं इसको सीधा यहाँ से लिखता हूँ, एसिटिक एसिड जो है वो वीक एसिड है, ये वीक एसिड है, ठीक है। रिमेन अनआयोनाइज्ड, तो ये अनआयोनाइज्ड रहेगा, ये आयोनाइज नहीं होने वाला अब। रिजल्टिंग इन द इंक्रीज, तो इससे क्या होगा, increase results in the increase of OH negative ion concentration, इसकी कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, तो सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, बेसिक। एल्केलाइन, पीएच की वैल्यू ग्रेटर देन सेवन होगी, एल्केलाइन का मतलब बेसिक। यस बेटा, सबको क्लियर है?
Yes sir.
तो सॉल्यूशन जो है वो बेसिक हो जाएगा, दैट्स इट। अब बात करते हैं बेसिक कैसे हुआ। हमें पता है बेस स्ट्रोंग था, पीछे देखो जरा, बेस स्ट्रोंग था तो बेसिक हो गया है ना। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि बेस स्ट्रोंग था तो जो वीक एसिड था उसके नेगेटिव आयन ने, एसिड से नेगेटिव आयन आएगा, बेस से पॉजिटिव आयन आता है, याद रख लेना, एसिड का नेगेटिव आयन, बेस का पॉजिटिव आयन, वो साल्ट बनाते हैं, ठीक है। आप NaCl से भी देख सकते हो, NaOH में Na पॉजिटिव यानी बेस से पॉजिटिव आयन आ रहा है, एसिड से नेगेटिव आयन Cl नेगेटिव आ रहा है, कैसे भी याद कर सकते हो। तो यानी कि एसिड से हमेशा नेगेटिव आयन आता है, तो एसिड का नेगेटिव आयन वाटर से रिएक्शन करेगा और वो OH नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन को बढ़ा देगा, ऐसे बेसिक बनेगा ये। That is the reason how it will become basic. Basic base strong होने पर ऐसा होता है। क्लियर है सभी को? यस गाइस, चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
Yes sir.
तो अब इसी साल्ट का ये तो हमें पता लग गया, तो इसका पीएच कैसे निकालें? ये बेसिक तो हो गया बट इसका पीएच तो निकाला जा सकता है। तो ये पीएच कैसे निकलेगा? पीएच जो होता है वो seven plus half one by two P K A plus log C, याद रख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये, ठीक है। और यहाँ सी क्या है भाई? पी के तो पता है, negative log of equilibrium constant for acid है ना। C is the concentration of anion, negative ion की कंसंट्रेशन है जो एसिड से आया था नेगेटिव आयन, याद रख लेना, इसकी कंसंट्रेशन है ये। सी कंसंट्रेशन ऑफ साल्ट नहीं है, सी है concentration of negative ion anion. और ये किस पर एप्लीकेबल होता है formula? For salt of weak, क्या था भाई वीक? वीक एसिड था एंड
Strong base.
स्ट्रॉन्ग बेस, इसके ऊपर फॉर्मूला अप्लाई होता है। वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के ऊपर फॉर्मूला अप्लाई होता है। पी के ए, वीक एसिड है तो पी के ए, एसिड का पी के ए निकलेगा, ठीक है। अब नेक्स्ट केस देखते हैं जरा, salt of strong acid and weak base, उल्टा हो गया, जज्बात पलट गए, सब पलट गया, ठीक है। तो इसमें सारा केस उल्टा हो जाएगा और कुछ नहीं होने वाला, वही चीजें सेम चलेंगी। यानी हमने साल्ट उठाया, साल्ट को पानी में डाला, पानी में डालते हुए टूट गया, टूटने के बाद जो स्ट्रॉन्ग वाला हिस्सा था वो अलग हो गया, जो वीक वाला हिस्सा था वो वाटर के साथ रिएक्शन करेगा।
क्या था?
हाँ बेटा, यस बेटा, दोबारा बोलोगे, मुझे सुनाई नहीं दिया, क्या कह रहे हो?
सर पी क्या था?
P are you asking about P? P पूछ रहे हो? पी पीछे दिखाता हूँ।
यस सर.
पी के ए, ये देखो पी के ए, ये क्या है? नेगेटिव लॉग ऑफ के ए। पी का मतलब नेगेटिव लॉग है यहाँ पे, पावर बोलते हैं जनरली इसको, पावर ऑफ के ए या फिर नेगेटिव लॉग, ज्यादा बेटर है नेगेटिव लॉग बोलो। नेगेटिव लॉग ऑफ के ए, पी यहाँ पर stand for negative log, के ए होता है equilibrium constant for acid. Clear है बेटा? ठीक है, यस, समझ में आया? ठीक है, ठीक है,
Yes sir.
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट देखो भाई, यहाँ हमने एग्जांपल लिया, सब कुछ सेम चलेगा, बस बाकी सब जज्बात पलट जाएँगे, एसिड और बेस उल्ट गए, बाकी सब सेम है। एग्जांपल है एन एच फोर सी एल, कम से कम एक एग्जांपल आपको याद होना चाहिए, इसलिए मैं इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूँ। साल्ट और बेस के बीच में वीक बेस है, बस ये याद रखना। कैसे बना, वीक बेस लेंगे एन एच फोर ओ एच, ये वीक बेस का एक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो हम इसको लिखते हैं, अ, ये वीक बेस है, weak base. H C L strong acid होता है, तो इसको याद करने की जरूरत नहीं है, ये सबको याद होता है। क्या बना, एन एच फोर सी एल बन गया, साल्ट बन गया भाई। ये तो बैक एंड टीम का काम चल रहा है, साल्ट हमने बना लिया, अब इस साल्ट को पानी में डाल देंगे, ठीक है। ये रिएक्शन याद कर लेना, रिएक्शन याद होनी चाहिए, ठीक है। इस साल्ट को पानी में डालेंगे तो हमें पता है ये भी कंप्लीटली आयोनाइज हो जाएगा। मैंने बोला था साल्ट सारे कंप्लीटली आयोनाइज हो जाते हैं, तो ये भी कंप्लीटली आयोनाइज होगा। ये लो साल्ट को पानी में फेंक दिया तो ये कंप्लीट आयन में बदल गया। अब इसमें जो, जो स्ट्रॉन्ग वाला पार्ट था, सी एल नेगेटिव, एसिड से सी एल नेगेटिव आया था, एसिड स्ट्रॉन्ग था, तो सी एल नेगेटिव आयन क्या होगा, ये अब वाटर स्ट्रॉन्ग एसिड से आया तो ये अंडरगो नहीं जाएगा Hydrolysis के, ये पानी को नहीं तोड़ेगा, ये कुछ नहीं करेगा, ये अलग हो जाएगा ना। समझ गए, ये सब सेम चल रहा है। क्लियर है बेटा सबको?
Yes sir.
अब आगे देखो जरा, आगे क्या होगा उसको देखते हैं। अब अब अमोनियम था, अमोनियम आयन था, N H four positive ion, जो क्या करेगा, पानी के साथ रिएक्शन करेगा, यही पानी के साथ रिएक्शन करेगा, यही अंडरगो जाएगा, अ, Hydrolysis के, तो पानी के साथ रिएक्शन करके क्या करेगा, OH को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि पॉजिटिव आयन है तो नेगेटिव आयन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, OH नेगेटिव आयन जुड़ जाएगा, ठीक है, OH नेगेटिव आयन जुड़ा और एन एच फोर ओ एच बन गया, plus H positive ion release हो गया। सॉल्यूशन में H पॉजिटिव आयन की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, सॉल्यूशन हो जाएगा एसिडिक, मतलब स्ट्रॉन्ग एसिड था, वीक बेस था, तो सॉल्यूशन एसिडिक ऐसे बनता है भाई, ठीक है। तो और यहाँ पर उसने वही चीज दिखा रखी है, अमोनियम हाइड्रेट जो है वो being weak base remain unionised, तो ये अब अनआयोनाइज्ड रहेगा एन एच फोर ओ एच, ये आयन में कन्वर्ट नहीं होगा। हालाँकि बैकवर्ड रिएक्शन में रिएक्शन चलेगी, but O H negative ion replace नहीं करेगा, ये, ये वाली बैकवर्ड चल सकती है, ओ एच नेगेटिव आयन नहीं छोड़ेगा कि एच पॉजिटिव आयन उसके साथ जुड़ के वाटर बना दे। This result is the increase the H positive ion की कंसंट्रेशन, यहाँ पर एच पॉजिटिव आयन की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, Result in the increase in the H positive ion concentration. So solution become acidic. Yes guys, समझ में आ गया, सॉल्यूशन एसिडिक बन गया।
Yes sir.
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो अब इस एसिडिक सॉल्यूशन का पीएच कैसे निकालें? तो इसका पीएच निकालने का तरीका पहले क्या था, seven plus half P K A plus log C था, अब ये पी के बी हो गया। पी के बी देखो जरा ध्यान से, जो स्ट्रोंग चीज है यहाँ पर क्या स्ट्रोंग है, इससे पिछले वाली स्लाइड में आपको समझ में आएगा, एसिड स्ट्रोंग है। अगर acid acid strong acid strong है तो पीके बी बेस वाला इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लगेगा, स्ट्रोंग वाले का नहीं लगेगा, वीक वाले का लगेगा। ये याद रख लेना। लॉग सी क्या है, concentration of anion, cation sorry, negative positive ion की कंसंट्रेशन लगेगी, पहले वाले में नेगेटिव आयन की कंसंट्रेशन लग रही थी। सी, ठीक है, ये लॉग सी हो गया सेवन माइनस पीएच की value minus pKb, acid strong था तो ये क्या होना चाहिए, एसिडिक साल्ट बनेगा, एसिडिक साल्ट का एसिडिक साल्ट था तो एसिड लिबरेट करेगा, इसका मतलब इसका पीएच जो है सेवन से कम आएगा, इसलिए सेवन में से माइनस हो रहा है।
Yes sir.
ऐसे भी याद रख सकते हैं, ठीक है, ये याद रखने का आपका तरीका है, Choice is yours.
Yes sir.
और यहाँ इंपॉर्टेंट लग गया, माइनस लगेगा, seven minus half P K P K B plus log C. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं भाई, the last not the least. तो ये लास्ट वाला पार्ट है हमारे साल्ट Hydrolysis का, इसके बाद दूसरा टॉपिक शुरू होगा, लेक्चर खत्म नहीं हो रहा है। इसमें दोनों वीक है, दोनों वीक है तो दोनों कमाल करेंगे, और इसका एग्जाम्पल भी आपको याद होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, याद रख लेना। अगर एग्जाम्पल याद नहीं रहा पेपर में बैठ के कुछ नहीं कर सकते। और न्यूमेरिकल अगर आ गया तो न्यूमेरिकल के अंदर भी ना जो हमारे चचा जान जो भी होंगे, जो आ, हमें पेपर बनाते हैं हमारा, वो हमें नहीं देंगे वीक एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग बेस है, खुद देख के समझना होगा। कंप्लीट हाइड्रोलाइज होगा नहीं होगा, वीक है स्ट्रॉन्ग है, खुद देख के समझना होगा। एग्जाम्पल याद कर लो, यही एग्जाम्पल आएंगे, 99.99999% यही एग्जाम्पल है जो करवा रहा हूँ। Point zero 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 one example exception हो सकता है, लेकिन देखते ही समझ में आएगा अगर ये याद है तो। यस, क्लियर है बेटा सबको?
Yes sir.
तो ध्यान रख लेना।
Yes sir.
तो इसलिए ये एग्जाम्पल अगर याद नहीं है तो ना तो थ्योरी लिखने के लायक, पता होगा कि क्या होगा, लेकिन थ्योरी भी नहीं लिख सकते और न्यूमेरिकल तो सॉल्व कर ही नहीं सकते, क्योंकि पता ही नहीं है कि स्ट्रॉन्ग और वीक कौन सा है, तो कहानी खत्म। तो C S three C O N N H four get completely ionize. तो देखो भाई साल्ट दिया था तो हमें पता है, अब इसने साल्ट कैसे बना लिखा ही नहीं, जरूरत नहीं है, वो आगे आ जाएगी रिएक्शन, ठीक है। C S three C O H होगा, एन एच फोर सी एल होगा, ठीक है, एन एच फोर ओ एच होगा, समझ लो एच और ओ एच हट गए इसके और ये जुड़ जाएगा। तो देखो अब ये कंप्लीट साल्ट को सीधा पानी में डुबो रहा है ये, तो ये कंप्लीट हाइड्रोलाइज हो जाता है, ये तो हमें पता है, आयोनाइज हो जाता है, हाइड्रोलाइज नहीं आयोनाइज, कंप्लीट आयोनाइज हो गया।
सॉल्यूशन, तो ये इस पानी में मैंने इसको डुबो दिया तो ये दो टुकड़ों में टूट गया। अब दोनों टुकड़े वीक के हैं, पहले तो एक टुकड़ा स्ट्रॉन्ग होता था, एक टुकड़ा वीक होता था, स्ट्रॉन्ग वाले को अलग कर देते थे, वीक वाला Hydrolysis करता था। अब दोनों ही वीक हैं तो दोनों ही Hydrolysis करेंगे। तो यहाँ देखिए दोनों के दोनों हाइड्रोलाइज कर रहे हैं, ये भी है, ये भी है और पानी भी है। पानी में से H खींच लेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा, और NH4 पॉजिटिव OH खींच लेगा तो पानी की कंप्लीट Hydrolysis होगी। यस गाइस, ये समझ में आ गया, पहले कंप्लीट नहीं हो रही थी, अब कंप्लीट Hydrolysis है, पूरा पानी पूरा का पूरा जुड़ रहा है, पहले आधा जुड़ रहा था बट Hydrolysis दोनों केसेस में थी। क्लियर है भाई?
Yes. Yes.
अब आ, आगे देखते हैं। तो डी पॉइंट में अब इसका इन्होंने फॉर्मूला दिया है, इसका फॉर्मूला कुछ अलग है क्योंकि इसमें दोनों पार्ट है। तो इसने वो जो P K A
Yes sir.
Plus log C था ना, या P K B plus log C था, अब इसने पी के ए और पी के बी की फॉर्म में कर दिया दोनों को ही, लॉग सी हटा दिया। कंसंट्रेशन नेगेटिव आयन या पॉजिटिव आयन तो लगा ही नहीं, क्यों, दोनों आयन है इसमें। तो पी के ए और पी के बी का माइनस है यहाँ पर, प्लस नहीं है, और सेवन प्लस हाफ पी के ए और पी के बी है। अब ये बता देता हूं, अगर पी के ए इफ अगर ये ज्यादा है, दिस इज लार्ज, इसकी वैल्यू लार्ज है, देन पी के ए ज्यादा है तो सॉल्यूशन क्या होगा? P K A power of equilibrium constant for acid, यहाँ दे भी रखा है इन्होंने, सॉल्यूशन पीएच की वैल्यू सेवन से ज्यादा होने वाली है, then solution will be basic, will be basic, याद रख लेना। और बेसिक कैसे आएगा, ये ज्यादा है तो दोनों का नेगेटिव करोगे तो ओवरऑल पॉजिटिव वैल्यू आएगी, पॉजिटिव वैल्यू आई तो सॉल्यूशन बेसिक होगा, अगर ये वैल्यू नेगेटिव आई तो सॉल्यूशन एसिडिक होगा। बस इतना याद रख लेना, क्योंकि ये वैल्यू के ऊपर ही पूरी वैल्यू डिपेंड करती है। सोचो जरा, पूरी वैल्यू इसी पर डिपेंड करती है। पूरी इक्वेशन को ध्यान से देखो, ये वैल्यू अगर बड़ी है, देखो मैं दूसरे कलर से मार्क करके दिखा रहा हूँ, ये वैल्यू अगर बड़ी है तो ओवरऑल पॉजिटिव हो जाएगा, ओवरऑल पॉजिटिव होगा तो सॉल्यूशन क्या आएगा, पॉजिटिव क्या होता है, सेवन में जोड़ना है इसको, सेवन में कुछ जोड़ोगे तो बेसिक हो गया, यस और नॉट,
Basic. Yes sir.
है ना। और अगर मान लो ये वाली वैल्यू ज्यादा है तो ओवरऑल यहाँ पे नेगेटिव टर्म आएगी, सात में से कुछ घटा दोगे, कुछ भी घटाओगे सेवन से कम ही होगा, वो एसिडिक होगा। यस क्लियर है?
Yes sir.
तो ऐसे ऐसे करके भी आप याद कर सकते हो बेटा, सीधा सीधा।
Yes sir.
तो यहाँ इसने वैसे दोनों पॉइंट दे रखे हैं, इफ पी के ए पी के बी फलाना धिमकड़ा, ये प्लस होगा, ज्यादा होगा, माइनस होगा, जो भी हो, जो भी आपका मन करे वैसे उस तरीके से याद कर सकते हैं, दैट्स इट। ठीक है, अब नेक्स्ट स्लाइड देखो, तीनों स्लाइडें एक साथ दे रखी हैं।
Strong acid weak base, strong base weak acid जो भी है, और दोनों वीक वीक है ना। तो देखो यहाँ पर क्या है, लोग सी क्या था यहाँ पर, बता सकता है मेरे को कोई लोग सी क्या था? नेगेटिव आयन था या पॉजिटिव आयन था?
Concentration of
वीक एसिड और strong base, strong base participate नहीं करेगा, नेगेटिव आयन होगा वीक एसिड का, वीक एसिड नेगेटिव आयन देता है ना। Anion, concentration of anion, yes यही था या कुछ और था? सही लिखा है? यस, समझ में आ रहा है किसको, है ना?
Yes sir.
और ये सी क्या है? ये कंसंट्रेशन ऑफ कैटायन है, कैटायन की कंसंट्रेशन है सी, ठीक है।
Hmm
कैटायन की क्यों? आपको वीक वाला देखना है, वीक बेस है, बेस वीक है तो बेस का क्या होता है? पॉजिटिव आयन होता है, एन एच फोर पॉजिटिव, है ना। ये चीज याद रखना, यहाँ से भी कंफर्म कर सकते हो, वीक वाला ही काम करेगा, स्ट्रॉन्ग वाला तो काम ही नहीं कर रहा, ठीक है। और नीचे, नीचे वाला सीधा दे रखा, दोनों वीक है, दोनों वीक है, तो पीके, और इसके लिए भी मैंने लिखा था, मैं यहाँ फिर से लिख देता हूँ ताकि एक ही स्लाइड पर आपको सारा सॉल्यूशन मिल जाए, सारा, सारी कहानी मिल जाए। वो रिएक्शन है तो याद करनी करनी है, लेकिन ये कहानी इफ, uh, इट इज या दिस इज, चलो इट इज लिख लेते हैं, it is large then solution will be basic. Yes guys, यहां तक सबको समझ में आ गया बेटा? क्लियर है सभी को? ए, एक ही स्लाइड में सारे तीनों फॉर्मूला डायरेक्ट दे रखे हैं और यही स्लाइड है जो शुरू से अभी तक काम दे रही है, बस कुछ नहीं है इसमें।
Yes sir.
तो ये अगर याद हो गया तो समझ लेना पीछे वाला सारा याद हो गया। आगे बढ़ते हैं, Buffer solution. अब Buffer solution की बात करते हैं। Buffer solution क्या होते हैं? Solution that resist a change in pH upon addition. pH के अंदर चेंज नहीं होने देते upon addition a small amount of acid और बेस। थोड़ा सा एसिड या थोड़ा सा बेस डालने पर अगर वो पीएच में चेंज नहीं होने देते हैं तो उसको Buffer solution मानते हैं, ठीक है। कैसे, अब बता देता हूं। मान लीजिए आपके पास में एक सॉल्यूशन है, मैंने इसमें चुटकी भर, चुटकी भर एसिड डाल दिया तो न्यूट्रल हो गया, सॉल्यूशन एसिडिक नहीं हुआ, वो वैसा ही रहा, उसका पीएच सेम रहा, उसके पीएच में चेंज नहीं आता, दैट्स इट। समझ रहे हो बात? पीएच के अंदर चेंज नहीं आता, क्लियर है? तो अगर मैं थोड़ा सा बेस डाल दूं तब भी पीएच में चेंज नहीं आता। दोनों ही केसेस में अगर पीएच में चेंज ना आए तो ऐसे सॉल्यूशन को बोलते हैं Buffer solution. ऐसा क्यों होता है? सॉल्यूशंस ऐसा क्यों करते हैं? इसके पीछे की कहानी है, ठीक है, वो बाद में बात करेंगे। लेकिन आपका जो ब्लड, हमारा जो ब्लड होता है, ह्यूमंस का जो ब्लड होता है, वो भी Buffer solution होता है और उसका पीएच होता है 7.4। यस, पता है किसी को?
Yes sir.
Blood pH जो है वो 7.4 होता है भाई।
No sir.
ब्लड का पीएच 7.4 होता है। बायो के स्टूडेंट्स को पता होगा, किसी ने पहले पढ़ा होगा थोड़ा बहुत तो भी पता होगा। और ये कभी बदलता नहीं है। इसका कोई फायदा है अपने को? ब्लड का पीएच सेम होने पर इसका मतलब ब्लड बेसिक होता है, ये बात भी कंफर्म्ड है, है ना? अब मुझे कोई बताएगा इसका कोई फायदा है? ओ, एम, ये क्या लिखा है? एन बी में वर्क्स बेस्ट सेवन पीएच। क्या बेटा समझ में नहीं आया क्या लिखा आपने, बताओगे please? Enzyme work best in seven pH, seven pH पर एंजाइम बेस्ट वर्क करते हैं, ठीक है, लेकिन हमारा तो सेवन पॉइंट फोर होता है, तो बेसिक होता है। ये रीजन नहीं है। एक तो लो ठीक है, वन ऑफ द रीजन मान सकते हैं। दूसरा रीजन देखिए क्या होता है, जो आप स्पाइसी खाना खाते हैं ना, स्पाइसी खाना खाते हैं, कचरा खाते हैं, जो भी इडली, बर्गर, डोसा और चाउमीन, बर्गर, ये जितने भी चाइनीज फूड खाते हैं, फास्ट फूड खाते हैं, ये सब के सब एसिडिक इन नेचर होते हैं, वेरी स्पाइसी होते हैं। और ये एसिडिक इन नेचर क्या करते हैं, आपके ब्लड को एसिडिक बनाते हैं। पहली बात तो ये है। लेकिन एट लीस्ट ये खाना आप खा ही नहीं सकते थे अगर हमारा पीएच जो ब्लड जो है वो बफर ना होता। क्यों? क्योंकि एसिडिक ब्लड को ये एसिडिक बना देता, अंदर जाके बहुत ज्यादा एसिडिक कर देता और आपको एलर्जी हो जाती, जबरदस्त वाली एलर्जी हो जाती, दाने निकल आते शरीर पर, खुजली होने लग जाती और स्किन फटने लग जाती। अगर किसी दिन स्पाइसी खा लिया हो, किसी दिन बेसिक खा लिया हो, तब भी वैसा रिएक्शन होता, तब भी उल्टा पुल्टा रिएक्शन होता। एसिडिक खा लिया तो भी मर गए, बेसिक खा लिया तो भी मर गए, हम कुछ खा ही नहीं सकते थे। इसलिए हमारे ब्लड ने कहा कि भाई कुछ भी खा, कोई चक्कर नहीं है, मैं अपने आप संभाल लूंगा, तेरा भाई पीछे बैठा है, है ना, आंटी पुलिस बुला लेगी तो यार तेरा कर लेगा हैंडल, है ना गाना। तो वैसा ही है, पीएच ऐसा ही है कि तू स्पाइसी खा लेगा तो यार तेरा कर लेगा हैंडल, लेकिन यार कितना के हैंडल करेगा, रोज की रोज स्पाइसी खाएगा तो यार भी एक दिन कहेगा अबे जा यार दिमाग मत खराब कर, तेरा तो रोज का काम है, चार बोतल वोट का रोज काम मेरा रोज का, ये वाला गाना ना। तो ये पीएच कहता है ठीक है बेटे अब तू मर, तेरा रोज का ही है तो अपन भी अब रोज का ही है, खत्म। ब्लड का पीएच आपको स्पाइसी खाना खाने से खाने के लिए कहता है कि आप खा सकते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि रोज ही उसके ऊपर प्रेशर डाले रखो। और हम लोग यही करते हैं, हर रोज उल्टा सीधा खाना खाते हैं, जिसकी वजह से ब्लड का पीएच जो है वो बेसिक से एसिडिक होने लग जाता है। और अगर ये एसिडिक हो गया, कैंसर का खतरा बढ़ जाएगा, किडनी फेलियर का खतरा बढ़ जाएगा, बीपी बढ़ जाएगा, लीवर की प्रॉब्लम्स बढ़ जाएंगी, बीपी बढ़ेगा तो हार्ट अटैक का खतरा, कोलेस्ट्रॉल जमने का खतरा और ब्रेन हेमरेज का खतरा भी बढ़ जाएगा, बीपी के बढ़ने से किडनी फेलियर का खतरा भी बढ़ जाएगा।
ये सारी चीज़ें एसोसिएटेड है। कैसे? अब बताता हूँ कैसे। पीएच अगर ब्लड का ज़्यादा हो मतलब बेसिक हो तो ब्लड में ऑक्सीजन को कैरी करने की कैपेसिटी बढ़ जाती है। क्या कह रहा हूँ, ध्यान से सुनना। ब्लड में ऑक्सीजन को पकड़ने की कैपेसिटी बढ़ जाती है। तो मैंने थोड़ा सा सांस लिया और ब्लड ने सारे सांस में से ऑक्सीजन चूस ली और कहा, ले भाई, सबको बांट दिया। ब्लड और दिल को कम धड़कना पड़ा। थोड़े से खून ने बहुत सारी ऑक्सीजन ले ली और सारी बॉडी को बांट दी। बट अगर ब्लड एसिडिक है तो तो ब्लड ऑक्सीजन को पकड़ेगा नहीं नहीं पकड़ेगा। सौ मॉलिक्यूल में से मान के चलो कि नब्बे मॉलिक्यूल काम कर रहे हैं, दस मॉलिक्यूल काम ही नहीं कर रहे। तो दिल को ज़्यादा धड़कना पड़ेगा, बहत्तर की जगह अस्सी बार धड़कना पड़ेगा, ताकि वो ज़्यादा ब्लड सप्लाई कर सके, है ना, ज़्यादा ब्लड सप्लाई कर सके ताकि ऑक्सीजन ज़्यादा पहुँचा सके।
Yes sir.
तो ऑक्सीजन ज़्यादा पहुंचेगी। ये एमएससी के अंदर आता है, केमिस्ट्री में ही आता है, साइंटिफिक बता रहा हूँ, अपनी तरफ़ से कुछ नहीं जोड़ रहा। तो ऑक्सीजन की सप्लाई ज़्यादा करनी, ऑक्सीजन की सप्लाई ज़्यादा करने के लिए दिल को ज़्यादा काम करना पड़ेगा, क्योंकि ब्लड खाली है, अंदर से खाली। गाड़ी आ रही है, गाड़ी जा रही है, लेकिन गाड़ी खाली है, पैसेंजर को लेके नहीं आ रही, ऑक्सीजन को लेके नहीं आ रही है वो ब्लड। क्यों? पीएच ज़्यादा है, पीएच कम है, सॉरी, एसिडिक है। एसिडिक ब्लड ऑक्सीजन को पकड़ता नहीं है, पकड़ता है लेकिन 90 परसेंट पकड़ेगा, 10 परसेंट खाली। स्मोकिंग जो लोग करते हैं वहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड ब्लड में चिपक जाती है, और वो तो ऐसी चिपकती है कि वो ब्लड को छोड़ती नहीं है। फिर ब्लड ना ऑक्सीजन पकड़ेगा ना कार्बन डाइऑक्साइड पकड़ेगा, मतलब कुछ ब्लड खराब हो जाता है। स्मोकिंग से कुछ ब्लड खराब हो जाता है परमानेंटली। अब वो मरेगा ना जब, सोचो जब वो मरेगा ब्लड और नया बनेगा उसकी जगह पर, 121 दिन लगते हैं, 120 दिन नया ब्लड बनने में, पूरी बॉडी का ब्लड चेंज करने में 6 लीटर ब्लड है पूरी बॉडी में, 120 से डिवाइड करके देख लो हर रोज कितना एमएल ब्लड, 6000 को 120 से डिवाइड करो, वन जीरो से वन जीरो घट गई और 600 बच गया, 12 नीचे है, छह दूना बारह, दो है, ऊपर आ गया 100 और दो से 50, 50 एमएल हर रोज नया ब्लड बनता है। सोचो अगर आपने स्मोकिंग की तो कुछ ब्लड खराब हो गया परमानेंटली, कार्बन मोनोऑक्साइड चिपक गई, तो वो 50 एमएल रोज नया बन रहा है, तो 50 की जगह ज्यादा तो नहीं बनेगा। तो यानी कि जब वो नया बनेगा तभी वो ठीक होएगा। तो वो ब्लड तो काम नहीं करेगा, वो तो खाली रहेगी, गाड़ी आ रही है जा रही है, दिल का बीपी बढ़ेगा। इसलिए स्मोकिंग से हाई ब्लड प्रेशर होता है। समझ गए किस लिए होता है? क्योंकि ब्लड को ज्यादा काम करना, एसिडिक ब्लड हो तो भी हाई बीपी हो जाता है, स्मोकिंग करोगे तो भी हाई बीपी हो जाएगा, और वो हाई बीपी लगातार रहने की वजह से क्या होगा, किडनी पर प्रेशर पड़ेगा, दिल पर प्रेशर पड़ेगा, दिल पर पड़ेगा, दिमाग की भी नसें पतली पतली होती हैं और उस पर प्रेशर ज्यादा, दिल ज्यादा प्रेशर देगा, उसके ऊपर भी प्रेशर पड़ेगा।
Yes sir.
खाली ब्लड घूम रहा है बॉडी में, आम आनी जानी कुछ नहीं है।
काम तो कुछ हो नहीं रहा, बस ब्लड घूम रहा है। तो दिल कहेगा भाई मेरे को ऑक्सीजन, बॉडी कहेगी ऑक्सीजन चाहिए, और फिर दिमाग एक हार्मोन रिलीज करेगा दिल के लिए, कहेगा दे धड़क धड़क दे धगा धक, और उसको बेचारे को धड़कना पड़ रहा है जबरदस्ती, उसके ऊपर वर्कलोड डाल दिया आप लोगों ने ज्यादा। क्या होगा, एक दिन तो बेचारा काम करना छोड़ेगा, वो कहेगा यार मैं थक गया, और जिस दिन वो थक गया ना उस दिन अपनी बैंड बज जाएगी, ये याद रख लेना। समझ में आई? तो उसको ये नहीं कहना कि भाई थक जा, इसलिए ब्लड को बेसिक बनाइए।
Yes sir.
इसलिए कहते हैं एक्सरसाइज करते रहिए, ब्लड को बेसिक बनाइए। ब्लड एक्सरसाइज करने से हमारी जो, अ, ये होती है ना ब्लड वेसल्स जो होती हैं, ब्लड की पाइपें होती हैं, ये स्मूथली वर्क करती हैं। इनमें कुछ कचरा जमा हुआ हो तो वो साफ हो जाता है। जैसे सीवर को हम पंप करके साफ करते हैं ना, ज्यादा प्रेशर डाल के, कभी-कभी ज्यादा प्रेशर डाल के, लगातार हमेशा बैठे-बैठे प्रेशर पड़ रहा है ब-, ब-, दिल के ऊपर, तो दिल खराब हो जाएगा। बट कभी-कभी एक्सरसाइज करके आधा घंटा एक्सरसाइज कर लिए, एक घंटा, एक घंटा एक्सरसाइज दिन में हर रोज काफी है, मोर देन इनफ है। संडे को छुट्टी भी कर लो, छह दिन कर लो, हर रोज एक घंटा बस काफी है। पर हम वो भी नहीं कर पाते हैं। या फिर उसके अलावा, उसके अलावा आप कम से कम धूम्रपान तो मत करो, कम से कम ऐसी स्पाइसी चीजें तो मत खाओ, ये तो रोक सकते हो। चलो वो एक्सरसाइज नहीं कर सकते तो अगर ऐसी चीजें खाने का मन भी है तो शरीर पता है क्या कहता है, कहता पूरी ऐश कर, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, पर भाई रोज मत कर। पॉल्यूटेड एयर को अवॉइड नहीं कर सकते हैं बेटा, लेकिन एक्सरसाइज की जा सकती है, अच्छी चीजें खाई जा सकती हैं, कम से कम उस कचरे को तो बचाया जा सकता है, ये तो कम से कम हम कर सकते हैं। डेफिनेटली We say that कि पोल्यूटेड एयर को हम वो, वो नहीं कर सकते।
Yes sir.
तो इसलिए ब्लड शरीर कहता है कि हमें अच्छी चीजें दो। हम लोग क्या करते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं। कोल्ड ड्रिंक में कार्बोनिक एसिड होता है, कार्बोनिक एसिड ब्लड को एसिडिक बनाता है, हड्डियों को डिसोल्व कर देता है, जिससे क्या होता है ब्लड एसिडिक हो गया, ऊपर से हड्डियां डिसोल्व हो रही हैं उसके अंदर, तो किडनी के अंदर ह-, अ, कैल्शियम जमना शुरू हो जाएगा, किडनी प्रॉब्लम आने लग जाएगी, हाई बीपी रहेगा, ठीक है, दिल की बीमारी लगेगी, ये सब कुछ, ये सब कुछ गड़बड़ होने लग जाता है। सोचो एक छोटी छोटी चीजों से। इलाज क्या है? पहली बात तो ये सब बंद करो। स्पाइसी खाना खा सकते हो महीने में एक बार, बॉडी कुछ नहीं कहेगी, कहेगी मजा आ गया, जितना खाना खाओ महीने में एक दिन, कोई दिक्कत नहीं है। ज्यादा से ज्यादा महीने में दो दिन, उससे ज्यादा तो फिर ज्यादा ही है, याद रख लेना। दो दिन काफी होते हैं, एंजॉय करो अपनी लाइफ, मना नहीं कर रहे हैं, लेकिन बॉडी कहती है भाई मेरा भी तो ख्याल करो ना, हमेशा कचरा मैं कितने दिन साफ करूंगी। फिर उसके बाद ब्लड को बेसिक बनाओ। कैसे बनाया जा सकता है? एक नींबू हर रोज गर्म पानी में सुबह उठते ही, साथ में सोडा, बेकिंग सोडा NaHCO3, one fourth चम्मच या उससे थोड़ा कम, आप अपनी बॉडी के हिसाब से देख सकते हैं टॉलरेट कितना कर रही है आपकी बॉडी। वन फोर्थ से भी थोड़ा कम लीजिए, अगले दिन थोड़ा बढ़ा के देखिए, वन फोर्थ टॉलरेट हो रहा है तो ठीक है, वरना रहने देना, थोड़ा कम कर देना। वन फोर्थ चम्मच से थोड़ा सा कम ठीक है, बेकिंग सोडा प्लस नींबू, एक नींबू गर्म पानी में, दोनों का मिक्सचर लगातार खाते रहिए, लगातार पीते रहिए हर रोज, पेट साफ रहेगा, बॉडी साफ रहेगी, टॉक्सिन्स नहीं बनेंगे, ठीक है, आपका ब्लड बेसिक हो जाएगा साल दो साल में। मच्छर नहीं खाएगा अगर ब्लड बेसिक हो गया तो, मच्छर नहीं खाएगा। टाटिया जिसको बोलते हैं ना, येलो वास्प होता है वो, ततैया टाटिया बोलते हैं उसे, वही बोलते हो आप लोग भी या कुछ और बोलते हो?
Yes sir yes sir.
है ना, वो नहीं खाएगा। अगर वो खा गया तो जितना मच्छर का जो दफड़ हो जाता है ना, थोड़ा सा रेडिश हो जाता है मच्छर के खाने से कई बार, उतना ही सूझेगा, उससे ज्यादा सूझेगा भी नहीं, स्वेलिंग नहीं आएगी। हनी भी खा जाएगी तो भी स्वेलिंग नहीं आएगी। सोचो कितने सारे फायदे हैं ब्लड को बेसिक रखने के। और तरीका बता रहा हूं कैसे हो सकता है बेसिक, नेचुरल थेरेपी है। अगर इसके अलावा कोई और थेरेपी लेना चाहते हो तो नेचुरल के अलावा एक और तरीका है, हनी बी हर पंद्रह दिन में एक हनी बी के पास जाना है, कोई भी मधुमक्खी जिन्होंने पाल रखी है उस फ्रेंड के पास, उनके पास जाइए और उनको कहिए कि मेरे को एक हनी बी लड़ाए कैसे ना कैसे करके, तो वो पकड़ के मक्खी आपके हाथ पे या जहां पे भी आप चाहते हो वहां पे वो डंक लगवा देगा, उसका स्टिंग वहां पे आपको काट लेगा। हर पंद्रह दिन में, बीस दिन में एक बार, दो साल ऐसा कीजिए, आपका ब्लड बेसिक हो जाएगा, हंड्रेड परसेंटली बेसिक। मच्छर नहीं खाएगा, हनी भी अगर खाएगी तो मर जाएगी, आपको स्वेलिंग नहीं होगी, एलर्जी नहीं होगी, कैंसर डिजीज का खतरा बढ़ कम हो जाएगा अगर आपका ब्लड बेसिक है। क्यों? ऑक्सीजन पूरी पहुंच रही है। एक एक्सपेरिमेंट हुआ था, हमारे इंडियन साइंटिस्ट ने किया था कि अगर बहत्तर घंटे के लिए किसी एक सेल को, बॉडी में लाखों करोड़ों सेल हैं, एक सेल को ऑक्सीजन की सप्लाई बहत्तर घंटे के लिए कम कर दी जाए, तीस परसेंट कम, तीस परसेंट, तो वो सेल जो है ना वो बागी बन जाती है, वो आतंकवादी बन जाती है और वो बोलती है कि मेरे को ऑक्सीजन ऐसे कैसे नहीं दे रहे तुम, तुम तो मेरा पार्टी नहीं हो, अब मैं तुम्हें दिखाती हूँ। और वो फिर अपने वाला ही चलाने लगे तो उसका डीएनए बदल जाता है और वो कैंसर सेल में डिवाइड हो जाती है, वो कैंसर सेल बन जाती है। ये कैंसर ऐसे भी होता है, बहुत सारे तरीके होते हैं कैंसर होने के, बहुत सारे लॉजिक्स होते हैं, लेकिन वन ऑफ द रीजन ये भी है, यानी आपका ब्लड बेसिक रहना चाहिए, बॉडी वेट अंडर कंट्रोल होना चाहिए। ज्यादा मांस बढ़ेगा, दिल तो उतना ही है ना, उसको ज्यादा धड़कना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि एक किलो मांस बनने पर, कहते हैं पता नहीं दस किलो मांस बनने पर, I don't know the data, हमारा एक किलोमीटर का एरिया बढ़ जाता है। एक किलोमीटर ज्यादा ब्लड को सप्लाई करना पड़ता है हार्ट को, तो मोटापा बढ़ने पर बीपी बढ़ता है। तो मोटापे को कंट्रोल रखिए, ब्लड को बेसिक कीजिए, ताकि हर ऑक्सीजन, हर सेल को ऑक्सीजन मिल सके, और हर सेल को ऑक्सीजन मिलेगी तो कैंसर नहीं होगा। स्पाइसी खाना मत खाइए, कोल्ड ड्रिंक मत पीजिए, पीनी है तो महीने में एक या दो बार, दैट्स इनफ। डेली ड्रिंकर वाला बिल्कुल काम खत्म है। स्मोकिंग से तो कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है, और जो स्मोकिंग से एक और काम होता है, जो हमारी ब्लड की वेसल्स होती है ना, वो सख्त हो जाती हैं। सख्त, कितनी सख्त? अभी तो ब्लड वेसल कैसी होती है, रबड़ की पाइप, जब ब्लड प्रेशर डालता है तो वो ओपन हो जाती हैं, और जब प्रेशर कम होता है तो वापस सिकुड़ जाती हैं। ऐसे ऐसे दिल की तरह वो भी कम ज्यादा होती रहती हैं।
लेकिन जब आप स्मोक करते हो तो स्मोक के बाद वो सख्त हो जाती हैं, कांच की पाइप के जैसी सख्त हो जाती हैं, कांच जैसा होता है। अब ब्लड जब प्रेशर मारेगा तो कांच की पाइप स्वेल फूल तो सकती नहीं है, तो वो कांच की पाइप टूट सकती है। जो सिर में पतली पतली पाइपें होती हैं वो पड़क पड़क करके टूट जाती हैं, सिर में ब्रेन हैमरेज हो जाता है और तुरंत डेड, तुरंत तुरंत डेथ। ये सारे, ये सारे, ये सब कुछ होता है। और यही वो वजह है कि ब्लड का बफर जो है वो ब्लड जो Buffer सॉल्यूशंस है वो हमारा ब्लड जो पीएच है 7.4 है, that is it. समझ गए? तो Buffer सॉल्यूशन होता है बेटा जो थोड़े से एसिड को न्यूट्रल कर दे, थोड़ा सा बेस अगर डालोगे उसको भी न्यूट्रल कर दे, दोनों को न्यूट्रल कर देगा, उसका पीएच बदलेगा नहीं। Resist to change in pH, resist to change in pH, pH को रोकता है वो। क्लियर है? तो ये कहानी समझ में आ गई होगी। सेकंड पॉइंट इसका बकवास है, कुछ नहीं है। अगला पॉइंट पढ़ते हैं आगे। देखिए टाइप ऑफ Buffer सॉल्यूशन है भाई, एसिडिक बफर होता है, बेसिक बफर होता है और साल्ट बफर होता है। हम इसमें से एसिडिक और बेसिक बफर के बारे में पढ़ने वाले हैं, तो देख चलिए देखते हैं। एसिडिक बफर एग्जांपल है, सिर्फ कुछ नहीं है, solution of the weak acid and its salt with a strong base. तो ये होता है सॉल्यूशन वीक एसिड का, इसका वीक एसिड का साल्ट और स्ट्रॉन्ग बेस। तो वीक एसिड देखिए, कार्बोक्सिलिक एसिड वीक एसिड है और इसका साल्ट दिया हुआ है, ये रहा वीक एसिड, ये रहा साल्ट, और स्ट्रॉन्ग बेस हम NaOH लेंगे। यहाँ पे ध्यान से देखोगे आपको NaOH मिल जाएगा। Na ये रहा, OH था, H पॉजिटिव वाटर में से ले जाता है ये, ठीक है, NaOH है, that is it. अब नेक्स्ट वाला एग्जांपल, ये एग्जांपल है जस्ट आपको याद करना है, याद रख लेना Buffer सॉल्यूशन के example. HCN weak acid, weak acid का साल्ट और बेस जो होगा स्ट्रॉन्ग होगा, उल्टा हो जाएगा बेस, ठीक है। HCN क्या है, ये वीक एसिड है। KCN क्या है, ये साल्ट है वीक एसिड का, साल्ट है, और plus strong base, strong base क्या होगा, KOH, that is the strong base. ये इन्होंने लिखा नहीं है, बाकी लिख दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। बेसिक बफर देखिए कौन से होते हैं, वीक बेस, जो बेसिक होगा उसका वीक बेस होगा, इसका साल्ट और स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। तो एग्जाम्पल एक ही एग्जाम्पल दे रखा है, NH4OH, NH4Cl, ये दोनों का मिक्सचर, और इन दोनों में बेसिकली काम क्या करता है, अब ये इसने काम करने के बारे में बता रखा है। देखो NH4OH और NH4Cl तो अलग हो जाता है, वो स्ट्रॉन्ग बेस से आया था, है ना, स्ट्रॉन्ग एसिड से, सॉरी। तो ये NH4 positive ही काम करता है टू फॉर्म द बफर, यही काम करता है बफर का। यानी बफर का मतलब इसमें थोड़ा सा एसिड मिलाओगे तो उसको न्यूट्रल कर देगा, थोड़ा सा बेस मिलाओगे तो न्यूट्रल कर देगा, ज्यादा करोगे तो फिर कुछ नहीं कर सकता है।
आगे बढ़ते हैं, एप्लीकेशन ऑफ बफर। अब एप्लीकेशंस देखो बफर की, पहला है biological research, maintain the pH culture. तो बायोलॉजिकल रिसर्च के अंदर कई बार आ, हमें बैक्टीरिया या वायरस को ग्रो करना पड़ता है, तो उसको उसके पीएच को मेंटेन करके ही ग्रो हो सकता है, ठीक है। पीएच को एक पर्टिकुलर स्केल पर मेंटेन करते हैं। नेक्स्ट, इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस के अंदर इलेक्ट्रोप्लेटिंग में और लेदर इंडस्ट्री के अंदर भी इसका यूज होता है। Next, in the biological process pH of our blood, इसकी तो मैंने पूरी कहानी सुनाई आपको। ब्लड का पीएच जो होता है वो 7.4 होता है, ठीक है। तो ये कम या ज्यादा होने पर क्या करता है, ब्लड के अंदर क्या एक्शन करता है बफर का, पीएच को कौन मेंटेन करके रखता है, ये है वो ब्लड में। H2CO3 जिसके बारे में बता रहा था, कार्बोनिक एसिड, और HCO3 negative, ये दोनों आयन हैं जो ब्लड के पीएच को बफर उसमें बना के रखते हैं, ठीक है, ब्लड ब्लड को बेसिक बना के रखते हैं। तो यहाँ पर जब हम कार्बन डाइऑक्साइड कोल्ड ड्रिंक लेते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड उसमें H2CO3 के अमाउंट बढ़ा देती है, जिससे वो एसिडिक हो जाता है, ब्लड एसिडिक हो जाता है, बेसिक नहीं। इसलिए जो कोल्ड ड्रिंक है वो खतरनाक है। प्योरली साइंटिफिक केमिकल रीजन बता रहा हूँ, ठीक है। सिर्फ आप लोग ऐसे ही सुनते हो, कोई टीवी में कोई बाबा कह दे कि ये मत पियो तो ऐसा नहीं है, ये साइंटिफिक रीजन है। डॉक्टर्स भी बोलते हैं कि ये चीजें खतरनाक होती हैं। कभी कभी आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बॉडी इतना टॉलरेट कर सकती है, लेकिन रोज नहीं। रोज हमेशा नेचुरल चीजें खाइए, ठीक है। और ब्लड को बेसिक बनाने का तरीका बता चुका हूँ, अप्लाई कर सकते हो दोनों में से कोई भी। नेक्स्ट, सोल्यूबिलिटी। अब देखिए भाई सोल्यूबिलिटी क्या होती है, बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है सोल्यूबिलिटी। पानी के अंदर मैक्सिमम कितना नमक घुल सकता है, कैसे बताओगे? पानी का अमाउंट फिक्स करना पड़ेगा क्या नहीं करना पड़ेगा? पानी में नमक घोल दो क्या सर पांच ग्राम घुलेगा, पानी मैंने बढ़ा दिया तो आपको कि सर अब और घुल जाएगा, तो मैंने पानी को फिक्स कर दिया वन लीटर।
Yes sir.
टेम्परेचर बढ़ाने पर भी ऐसा हो सकता है, तो टेम्परेचर को भी फिक्स कर दिया 25 डिग्री सेल्सियस। अब पानी में वन लीटर में कितना नमक घुल सकता है, कोई बता सकता है कितना नमक घुलता है वन लीटर वाटर में? व्हाइट कलर का नमक इसके अंदर डिजोल्व कर रहा हूँ पानी के अंदर, कितना घुल सकता है अभी एक लीटर में? तो हमने साइंटिस्टों ने डिजोल्व करके देखा है, दैट इज द 357 ग्राम एक लीटर में। इसके मोल निकालें तो NaCl के मोल निकाल रहा हूं, तो NaCl के मोल कैसे निकलेंगे? Given mass divided by molar mass. Molar mass कितना होता है NaCl का, पता है किसी को? सोडियम का 23 है, प्लस क्लोरीन का कितना है 35.5, कितना हो जाएगा 58.5। इसको डिवाइड करते हैं, कितना आएगा 6.1 मोल। तो मैं इसको लिख सकता हूं 6.1 मोल।
यानी पानी में 6.1 मोल हम वाटर के अंदर एक लीटर में घोल सकते हैं क्या? नमक। इससे ज़्यादा नहीं घोल सकते। अगर उससे ज़्यादा ना घोल सके तो ऐसे सॉल्यूशन को बोलते हैं हम सैचुरेटेड सॉल्यूशन, जिसमें एक, जिसमें पर्टिकुलर अमाउंट जितना घुल सकता है उतना घोल दिया, उससे ज़्यादा नहीं घोल सकते। तो हम उसको बोलेंगे बस कर, बस करो, अब इससे ज़्यादा घुलेगा ही नहीं है, चाहे कुछ भी कर लो, टेम्परेचर बदल दोगे तो घुल जाएगा, वरना नहीं घुलेगा। तो ये हमारा सैचुरेटेड सॉल्यूशन है। यस गाइस, समझ में आ गया saturated solution, the last capacity to dissolve anything else, the last capacity. Clear है सभी को?
Yes sir.
तो इसको बोलते हैं सोल्यूबिलिटी। अब इसका सोल्यूबिलिटी की यूनिट क्या होते हैं? मोल पर लीटर लगा सकते हो। जैसे हमने मोल निकाले, मोल पर लीटर 6.1 मोल पर लीटर नमक घुल सकता है पानी में। या फिर इसका एक और यूनिट होता है ग्राम पर लीटर, तीन सौ सत्तावन ग्राम नमक पानी में घुल सकता है, इससे ज्यादा नहीं घुलेगा। यस, क्लियर है ये सभी को बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, अब बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ साल्ट। साल्ट की क्लासिफिकेशन कि, किस तरह की होती है? कैटेगरी वन सोल्यूबल, जो घुल जाते हैं पानी में आसानी से, को, उनको कौन किसको बोलेंगे? जिसकी सोल्यूबिलिटी कम से कम पॉइंट वन मोलैरिटी से ज्यादा या उसके बराबर हो। पानी की कितनी है सोल्यूबिलिटी भाई? छह मोल घुल जाता है वो तो वन लीटर में, mole per litre molarity, one litre में छह मोल पानी और नमक घुल रहा है छह पॉइंट वन, तो पानी तो पक्के तौर पर सोल्यूबल है। हम नॉर्मली बोलते हैं वाटर में नमक सोल्यूबल होता है, है ना? क्लियर है ये? तो सोल्यूबिलिटी पॉइंट वन से ज्यादा होगी तो वो सोल्यूबल आता है।
Yes sir.
एग्जांपल NaCl है, ये तो बहुत ज्यादा सोल्यूबिलिटी होती है इसकी। पहली कैटेगरी, पहली कैटेगरी क्लियर हो गई, ठीक है। उसके बाद दूसरी कैटेगरी की बात करते हैं। स्लाइटली थोड़ा घुलता हो जो, एक तो तक घुल जाता पूरा, वो तो ऊपर वाला है। पॉइंट वन से ज्यादा अगर किसी की सोल्यूबिलिटी है मोल, मोल पर लीटर में, अगर कोई पॉइंट जीरो वन से कम ज्यादा हो बट पॉइंट वन से कम हो, इन दोनों के बीच में पॉइंट जीरो वन और पॉइंट वन, इन दोनों के बीच में अगर कैपेसिटी हो घुलने की, तो हम उसको बोलते हैं, what we will say this, इसको हम बोलते हैं स्लाइटली सोल्यूबल, थोड़ा सा घुलता है, ज्यादा नहीं घुल पाता। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल याद ही करना पड़ेगा, इसका कोई इलाज नहीं है। B A O H twice in water, solvent का नाम जरूर लिखना, बी ओ एच ट्वाइस हो सकता है, ज्यादा सोल्यूबल हो किसी और सोलवेंट में, लेकिन पानी में ये इतना ही है। यस, क्लियर है बेटा? और ये याद रखना पड़ेगा, बैरियम हाइड्रोक्साइड पानी में कम घुलता है।
Yes sir.
सबको क्लियर है?
Clear.
ठीक है। अब बात करते हैं कैटेगरी नंबर थ्री की।
Hmm.
कैटेगरी नंबर थ्री में बोलते हैं स्पारिंगली सोल्यूबल साल्ट। कौन से होते हैं? जिनकी सोल्यूबिलिटी 0.01 से भी कम हो, यानी इससे भी कम घुलते हो और इससे कम में वो सैचुरेटेड बना जाए, मतलब इन इस अमाउंट से ज्यादा वो घुल ही नहीं सकते, उनकी कैपेसिटी बेचारों की इतनी होती है, तो उससे कम में वो सैचुरेटेड बन जाते हैं। एग्जाम्पल है यहाँ पे AgCl। अब ऐसा क्यों होता है AgCl में, ये कम क्यों घुलता है? इसका रीजन सुनिए। Ag और Cl के बीच में जो बॉन्ड होता है वो कोवेलेंट बॉन्ड होता है, अप्रोक्सीमेट कोवेलेंट बॉन्ड, ठीक है, अप्रोक्स कोवेलेंट बॉन्ड।
कोवैलेंट बॉन्ड, क्योंकि ये कोवैलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है, तो इस वजह से आयनिक में आयनिक चीजें घुलती हैं, इसलिए घुल नहीं पाता, इसका रीजन ये है। यस गाइस, समझ में आ गया बेटा सबको?
Yes sir.
ये एग्जाम्पल तीनों याद रखने हैं आपको, नथिंग स्पेशल इन दिस, ठीक है। अब बात आती है केएसपी सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट क्या होती है। कोई चीज घुल तो गई, मैक्सिमम घुल गई जितनी घुलनी थी। अब मैक्सिमम घुलने के बाद अगर उसके आयंस की मल्टीप्लाई निकाल लो, आयंस, क्योंकि हम आयनिक इक्विलिब्रियम कर रहे हैं, हम आयन, आयन की बात करेंगे, तो आयंस की जब मल्टीप्लाई निकाल लोगे raise to their power of coefficient, only ion की, इक्विलिब्रियम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होता है? Product raise to their power of coefficient divide by reactant raise to their power of coefficient. यहाँ रिएक्टेंट हम लेंगे नहीं, सिर्फ प्रोडक्ट जो घुले हैं, ठीक है, जो जितना साल्ट घुल गया उस साल्ट के घुलने के बाद जो आयन बनेंगे उन आयन की multiply raise to their power of coefficient, coefficient तो पावर से मल्टीप्लाई होगा होगा, उसको बोलते हैं सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट। यस गाइस, समझ में आया सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट क्या होता है?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, अब, अब इसका सिंपल एग्जांपल भी दे देता हूँ सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट, और वो सैचुरेटेड सॉल्यूशन होना चाहिए, याद रख लेना, जितना घुल सकता उतना घुल गया हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सैचुरेटेड सॉल्यूशन, सैचुरेटेड अगर नहीं हुआ तो उसको केएसपी नहीं बोलेंगे, फिर सेम चीज निकालने पर उसको आयनिक प्रोडक्ट बोलेंगे। वो भी बताता हूँ क्या होता है, तो पहले ये देखते हैं। मान लो एक एग्जांपल है, बहुत बढ़िया एग्जांपल दे रखा है ये के PbCl2, तो Pb2 positive और Cl2 2Cl negative बन गए, है ना, और Pb1 Pb बन गया। अब इसने क्या कर रखा है, ध्यान देना जरा, इन्होंने क्या कर रखा है, Pb1 है और Cl2 है, ध्यान देना Cl2 है Pb1 है, तो केएसपी क्या होगा, Pb की पावर 1, Pb2 positive की पावर 1 और Cl negative की पावर 2। तो आयन प्रोडक्ट्स जो दे रखे हैं, प्रोडक्ट की multiply raise to their power of coefficient. पहले हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालते थे, उसमें क्या करते थे, product by reactant raise to their power of coefficient. अब product, only product raise to their power of coefficient, only product raise to their power of coefficient, only, उसको बोलते हैं सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट।
Yes sir.
लेकिन वो कब, अब ये भी देख लो वो कब होती है, तो ये होती है तब जब सैचुरेटेड सॉल्यूशन हो, only for saturated solution, only जब सॉल्यूशन सैचुरेटेड हो, for saturated, only for saturated solution, याद रखना सिर्फ सैचुरेटेड सॉल्यूशन पर अप्लाई होती है। अगर सॉल्यूशन सैचुरेटेड मतलब जितना घुलना था घुल गया, अब इससे ज्यादा नहीं घुलेगा पर्टिकुलर टेम्परेचर पे। अब अगर सॉल्यूशन सैचुरेटेड ना हो और हमने ये सेम चीज निकाल ली, तो मान लो मैंने पानी में नमक घुलता है 6.1 मोल पर लीटर, तो Na positive भी 6.1 मोल होगा, Cl negative भी 6.1 मोल होगा, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आ गया, लगभग 36 से ज्यादा 37 कुछ हो जाएगा, है ना, इतना ही मोल पर लीटर आ गया। क्लियर है ये बात? निकाल के दिखाऊं?
Sir.
चलो देखो वाटर का लेते हैं हम, ठीक है, हमने वाटर ले लिया, NaCl इसके अंदर डिसोल्व कर रखा है, कितना डिसोल्व किया? 6.1 मोल, यानी 357 ग्राम, ठीक है, और 1 लीटर वाटर है, टेम्परेचर वही है 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो अब मैं अगर इसके अंदर NaCl, तो पानी में जाके NaCl टूट जाएगा, डेफिनेटली Na पॉजिटिव बनाएगा और Cl नेगेटिव बनाएगा, है ना। तो इनके आयंस की कंसंट्रेशन कितनी कितनी होगी, जितना ये था 1 मोल ये था तो 1 ही मोल दोनों बने हैं, तो ये भी बनेगा 6.1 मोल, ये भी बनेगा 6.1 मोल, है ना। तो KSP कितना आ जाएगा, KSP दोनों की मल्टीप्लाई आ जाएगा, raise to their power of coefficient, दोनों का कोफिशिएंट तो 1 है, तो यानी कि डायरेक्ट दोनों की मल्टीप्लाई हो जाएगा।
Sir.
कितना बना, 37 पॉइंट समथिंग, समथिंग कितना होता है भाई, किसी को पता है?
Two one. Two one.
6.1 मल्टीपल 6.1, 21, हाँ 37.21, 37.21, ठीक है।
Yes sir two.
तो इतना बन गया KSP। पर अगर मैं ये कहूं कि मैंने नमक जो है वो एक चुटकी मिलाया था 1 लीटर में, और मैंने फिर उसकी कंसंट्रेशन निकाल ली, उसकी कंसंट्रेशन डेफिनेटली 6.1 मोल से तो कम ही निकलेगी पर लीटर। मान लो 5 मोल मिला दिया, चलो एक चुटकी छोड़ो, अगर मैं ये बोलता हूं कि मैंने 5 मोल मिलाया, सेम वाटर है, ये सेम वाटर है, इसके अंदर 5 मोल है NaCl, तो क्या होगा अब NaCl की कंसंट्रेशन निकालूंगा, Na पॉजिटिव Cl नेगेटिव, ये 5 ये भी 5, कितना आ जाएगा, KSP आ गया 25। यस क्लियर है।
Yes sir.
इसको KSP नहीं बोलेंगे, फॉर्मूला सेम लगाया, इसको बोलेंगे ionic product, KIP। Yes guys, ये समझ में आ गया KIP क्या होता है?
Yes sir.
जैसे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट से पहले हम क्या निकालते थे, केसी निकालते थे ना, तो एक क्यूसी निकालते थे, रिएक्शन कोशेंट। जब इक्विलिब्रियम नहीं आया उस टाइम पर प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट को अगर निकाल लोगे तो उसको रिएक्शन कोशेंट बोलते हैं, क्यूसी। याद है?
यस।
सेम चीज ये है कि जब सैचुरेटेड सॉल्यूशन नहीं है, सैचुरेटेड से कम है या ज्यादा है, कुछ भी हो, लेकिन सैचुरेटेड नहीं है, तो उस टाइम पे उसको बोलेंगे KIP, आयनिक प्रोडक्ट। और सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट सिर्फ सैचुरेटेड सॉल्यूशन की होती है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे वाले पेज में यही चीज सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट की डेफिनेशन है, कुछ नहीं है इसमें। ये रहा आयनिक प्रोडक्ट, यही बता रहा था आपको, क्लियर है। और ये कब होता है, when, when solution is not saturated, बट हो सकता अगर सैचुरेटेड पर निकाल ली तो उसको अगर मैंने गलती से के I P कह दिया तो वो इक्वल के एस पी है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के प्रोडक्ट, तो इसलिए मैं इसको नहीं खैर मेंशन करूँगा, बट आपको आयनिक प्रोडक्ट की डेफिनेशन क्लियर हो जानी चाहिए, ठीक है। तो for the solution salt specific concentration the product of the concentration of ions, ये सीधा है product of concentration of ions, saturated नहीं है यहाँ पे, किसी भी कंसंट्रेशन पर स्पेसिफिक को काट रहा हूँ, इसको आप कर लो स्पेसिफिक की जगह पर कर लो any, any concentration, any concentration के ऊपर, किसी भी कंसंट्रेशन के ऊपर the product of concentration of ions raise each raise to their power of coefficient, ये कर देते हैं तो आयनिक प्रोडक्ट बन जाता है। यस गाइस, समझ में आ गई आयनिक प्रोडक्ट क्या होती है? केएसपी होता है, बस वो सैचुरेटेड नहीं होता।
Yes sir.
क्लियर है? नीचे वही एग्जांपल इन्होंने दे रखा है, जैसे केपी क्यूपी ये होता था वो होता था, तो इसकी जरूरत नहीं, अगर आपको सीधा समझ में आ गया तो वो रिजेम्बलेंस दिखा रखी है। तो यहाँ देखिए सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट के लिए ये बोलता है सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट केएसपी होती है, applicable only on only saturated solution पर एप्लीकेबल है। फॉर्मूला वही लगेगा, product raise to their power of coefficient, ठीक है, आयंस का product raise to their power. Measure the maximum amount, maximum निकालेगा ये क्योंकि उससे ज्यादा तो घुल ही नहीं सकता, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
आगे देखो आयनिक प्रोडक्ट का, देखो ionic product applicable to, ionic product तो, अ, सैचुरेटेड की भी निकाल सकते हो और अनसैचुरेटेड की भी निकाल सकते हो, दोनों की निकाल सकते हो। और measure the actual, actual amount मतलब जितना घुला उतना बताएगा वो, ठीक है, मैक्सिमम नहीं बताएगा, जितना घुला उतना बताएगा, जितना भी घुला हो। अब दोनों के ना last slide of the lecture है, दोनों के अलग-अलग केस। अगर के I P आयनिक प्रोडक्ट कम है सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट से, इसका मतलब सॉल्यूशन अनसैचुरेटेड है। सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट का मतलब सैचुरेटेड सॉल्यूशन की आयनिक प्रोडक्ट, तो सैचुरेटेड सॉल्यूशन मतलब मैक्सिमम आयंस की प्रोडक्ट, मैक्सिमम जब आयन होते हैं उनकी आयनिक प्रोडक्ट को बोलते हैं सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट। तो उससे कम होता है तो आयनिक प्रोडक्ट, तो आयनिक प्रोडक्ट अगर कम है सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट से तो इसका मतलब सॉल्यूशन अनसैचुरेटेड है। ये बात समझ में आई? यानी उसमें कुछ और घोला जा सकता है। जैसे मैंने 5 मोल NaCl dissolve किया था और उस टाइम पे मैंने उसकी आयनिक प्रोडक्ट निकाल ली, लेकिन एक्चुअल में सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट तो उसकी 6.1 है, इंटू 6.1 वो कितना आया 37.21, वो है उसकी सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट। और आयनिक प्रोडक्ट कितनी आ रही थी 25, तो 25 30, अ, 37.21 से कम है, इसका मतलब वो अनसैचुरेटेड है और उसमें और ज्यादा सोल्यूट डिसोल्व किया जा सकता है। क्लियर है ये बात? केस नंबर 1 सबको क्लियर है?
यस गाइस, सो गए सभी, लेक्चर खत्म करने वाले हैं बस हम,
Yes sir.
ठीक है। अब देखो केस नंबर टू, अगर दोनों बराबर है तो मतलब सॉल्यूशन सैचुरेटेड है, बात ही खत्म, दोनों बराबर है। और अगर के I P ज्यादा है तो भाई ज्यादा तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि वो ज्यादा घोल कैसे लेगा, तो घोलेगा नहीं, वो उसे नीचे बिठा देगा, कहेगा कि नमक अगर ज्यादा हो गया पानी में, सैचुरेटेड सॉल्यूशन से भी नमक ज्यादा हो गया तो नमक नीचे बैठ जाएगा, वो घुलना बंद हो जाएगा और नीचे बैठना शुरू हो जाएगा, यानी कि लिक्विड सॉल्यूशन के अंदर से सॉलिड बाहर निकलना शुरू हो जाएगा, और इसी को बोलते हैं प्रेसिपिटेशन, यानी देन प्रेसिपिटेशन फॉर्मेशन।
Yes.
ये देखो देन प्रेसिपिटेशन, पीपीटी जिसे बोलते हैं, पीपीटी का मतलब precipitate, precipitate formation take place, यानी कि अगर ये ज्यादा है तो प्रेसिपिटेट फॉर्म होना शुरू हो जाएगा, मतलब नमक उसमें से बाहर निकलना शुरू हो जाएगा, हमारे सॉल्यूशन में नीचे नमक बैठना शुरू हो जाएगा। समझ में आ गया भी ये बात? Yes guys,
Yes sir.
okay, that's all for the today session guys. किसी को कोई डाउट है तो you can ask your doubts, I am just stopping the recording.